हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज हम आपके साथ आम के पना के रिस्पी शेयर कर रहे हैं जो बनाने में बहुत इजी है और दर्मियों के लिए ये बहुत ही अच्छी रिस्पी है तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए हमने लिया है ये चार आम लिये है तीन से चार सीटी लगा लिया है ये लिया है आधा चमत जीरे का पाउडर दो पिंच लाल मिर्श पाउडर है दो पिंच है काली मिर्श का पाउडर काला नमक है एक चौथाई चमत सेधा नमक है एक चौथाई चमत दो पिंच ही पुदीने की पत्ती का पाउडर है आधा चम्मच आइस क्यूब ले लिया है सबसे पहले हम आम का छिलका टालेंगे इसके छिलके उतार लिये हैं यह जो छिलके हैं इसमें डाल देंगे आधा कब पानी और जो इसमें अंदर गूदा लगा हुआ है हलके से मैश कर लेंगे सेंठा नमं काला नमद, जीरा पाउडर, लाल भी मिर्च पाउडर, गुड़, कली मिर्च के पाउडर और ये पुदीने की सोखी बत्ती लगा दिया है अब इसको ग्राइंड कर लिए है अब जो यह आधा बचा हुआ पना है उसी में यह डाल देंगे अब इसी में यह पना डाल देंगे इस तरह से बनाने में बहुत जल्दी बन जाता है और दर्मियों के लिए बहुत ही अच्छी रिस्पी है यह इस तरह से ट्राइज जडूर करें अगर वीडियो अच्छी लगी हुँ तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना न भू भूले साथी बेल आइकन पर प्रेस करें थेंक्स पर वाचिंग बाइबाए